इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Cizcan 10 मिलीग्राम इंजेक्शन डॉक्टर की पर्ची से मिलने वाली दवा है जिसका इस्तेमाल ओवेरियन, सर्वाइकल और टेस्टिकुलर कैंसर के इलाज में किया जाता है। यह शरीर में कैंसर सेल्स के विकास को रोककर या धीमा करके काम करता है। Cizcan 10 मिलीग्राम इंजेक्शन को एक क्वालिफाइड मेडिकल प्रोफेशनल द्वारा नसों में इंजेक्शन के रूप में लगाया जाता है। आपका डॉक्टर निर्णय लेगा कि आवश्यक खुराक क्या है और आपको कितनी बार इसे लेने की ज़रूरत है। यह इस बात पर निर्भर करेगा कि आपका इलाज किस स्थिति के लिए चल रहा है और यह समय समय पर बदल सकता है। आपको इसे ठीक वैसे लेना चाहिए जैसा आपके डॉक्टर ने बताया हो। इसे गलत तरीके से या अधिक मात्रा में लेने से बहुत गंभीर साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। आपको दवा के Fayde दिखने या महसूस होने में कई हफ्ते या महीने लग सकते हैं, लेकिन जब तक आपका डॉक्टर न कहे इसे लेना बंद न करें। इंजेक्शन साइट रिएक्शन यानी कि दर्द, सूजन, लालिमा, मिचली आना और उल्टी इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट हैं। सुनने में समस्याएं या कान को नुकसान इस दवा का एक गंभीर साइड इफ़ेक्ट है, इसलिए इस दवा से इलाज के पहले और इलाज के दौरान आपका डॉक्टर हियरिंग टेस्ट करवा सकता है। यह आपके रक्त में रक्त कोशिकाओं यानी कि लाल रक्त और सफ़ेद रक्त कोशिकाओं को कम कर सकता है, की संख्या कम कर सकता है, जिससे इन्फेक्शन की संवेदनशीलता बढ़ सकती है। दिल, लिवर और किडनी फंक्शन के साथ अपने रक्त कोशिकाओं को चेक करने के लिए नियमित ब्लड टेस्ट की आवश्यकता होती है। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको किडनी की कोई बीमारी है थी तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं, क्योंकि यह दवा किडनी के काम पर असर डाल सकती है। कई अन्य दवाएं इस दवा को प्रभावित कर सकती हैं या इससे प्रभावित हो सकती हैं, इसलिए अपनी हेल्थ केयर टीम को उन सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप इस्तेमाल कर रहे हैं। गर्भावस्था या स्तनपान कराने के दौरान इस दवा को लेने का सुझाव नहीं दिया जाता है। इससे पुरुषों में बांझपन हो सकता है, इसलिए उनको इलाज शुरू करने से पहले शुक्राणुओं की फ्रीजिंग के बारे में चिकित्सा सलाह लेनी चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।